Hello guys, welcome back to my channel Dil Se Mommy. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ शौर्य का सुबह उठने से लेकर रात के सोने तक का routine, कि वो पूरे दिन में क्या करता है, वो किस टाइम पे क्या खाता है, कितने बजे वो उठता है, कितने बजे वो सोता है। कहने का मतलब शौर्य का सुबह से लेकर रात तक का routine. और पहली बात, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा मेरे साथ जुड़े रहने के लिए। सो गाइस, चलो अब हम अपना ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, मैं आपको शेयर करूंगी शौर्य का dailyroutine चार पार्ट्स में, मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट। सो, सबसे पहले मैं बात करती हूँ उसके मॉर्निंग routine की। मॉर्निंग routine जो सुबह अराउंड सात बजे से लेके बारह बजे तक का उसका क्या routine है। शौर्य जो है वो जनरली सुबह सात से आठ बजे के बीच में उठ जाता है और उठने के बाद सबसे पहली जो चीज़ हम उसके साथ करते हैं उसका फेस वॉश करवाती हूँ और उसको मैंने गार्गल करना भी सिखा दिया है, तो उसको थोड़ा सा गार्गल करवाती हूँ जिससे उसका जो माउथ है वो फ्रेश फील करता है। क्योंकि eighteen months के बच्चे जो हैं अभी भी ब्रश नहीं कर पाते हैं, तो उनको गार्गल करवाना एटलीस्ट एक गुड ऑप्शन है पेरेंट्स के लिए। गार्गल करवाने के बाद वो थोड़ा बहुत इधर उधर घूमता है, अपने दादू के साथ थोड़ा सा खेलता है। उठने के दस पंद्रह मिनट के बाद उसको पिलाती हूँ मैं दूध और उसके बाद वो अपने दादू के साथ मस्ती करता रहता है। करते करते ऐसे सुबह के नौ बज जाते हैं और मैं फिर उसके बाद उसके लिए प्रिपेयर करती हूँ उसका ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट के लिए जनरली मैंने उसके दो ऑप्शंस बना के रखे हैं, एक है मीठे में और एक है नमकीन में। मीठे में मैं उसको अभी भी खिलाती हूँ बाहर का अवेलेबल जो सेरेलेक बच्चों के लिए आता है, उस सेरेलेक को मैं दूध में घोल के उसको वन बाउल उसको खिला देती हूँ। और जब उसको मीठा खाने का मन नहीं करता है तो मैंने सेरेलेक घर में भी बना के रखा है, जो मैं उसको नमकीन में एज ए दलिया टाइप बना के खिलाती हूँ। बच्चों को हमें सुबह ज़रूर हैवी ब्रेकफास्ट तो ज़रूर खिलाना चाहिए, क्योंकि बच्चा जो है वो रात में खा के सोया रहता है और eighteen month के बच्चे ज़्यादा दूध भी नहीं पीते हैं रात में। सो, बच्चा जो है सुबह भूखा रहता है तो उसको हैवी ब्रेकफास्ट कुछ ना कुछ चाहिए रहता है। तो शौर्य जनरली सेरेलेक अपना ब्रेकफास्ट साढ़े नौ बजे के बीच में कर लेता है।
इसके बाद उसके जो डेढ़ दो घंटे हैं वो आराम से निकल जाते हैं। उसको मैं फिर अराउंड ग्यारह बजे मैं नहलाती हूँ। नहाने के बाद मैं उसको हल्का सा दूध जो है वो ज़रूर देती हूँ, क्योंकि नहाने से बच्चे का जो शरीर है वो थोड़ा ठंडा हो जाता है और हल्का सा गुनगुना दूध पिलाने से बच्चे को अंदर से गर्माहट मिलती है, वो काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स फील करता है। इसके बाद शौर्य अपना खेलता रहता है, उसकी मस्ती जो है वो जारी रहती है और इसी के दौरान जो मैं उसका लंच है वो प्रिपेयर करना स्टार्ट कर देती हूँ। सो, ये रहा शौर्य का routine सुबह सात बजे से लेके अराउंड बारह बजे तक का। अब मैं आपसे शेयर करती हूँ शौर्य का आफ्टरनून routine. शौर्य का खाना बन चुका है और जनरली शौर्य जो लंच है वो अपना साढ़े बारह से एक बजे के बीच में कर लेता है। लंच में मैं मोस्टली उसको खिलाती हूँ दाल रोटी, क्योंकि जो शौर्य है जब मैं उसको राइस खिलाती हूँ तो वो दाल के साथ राइस बिल्कुल नहीं खाता है, वो सूखा ही राइस खाता है, तो इसलिए मैंने उसको राइस खिलाना बंद कर दिया है। मैं उसकी रोटी जो है दाल में अच्छे से गला देती हूँ ताकि वो सॉफ्ट हो जाती है और दाल में रोटी गला के खिलाने से मुझे ये रिलीफ रहता है कि हाँ, उसके अंदर एक सोर्स ऑफ प्रोटीन भी चला गया है। आप अपने बच्चे को क्या खिलाते हैं, क्या उसको पसंद है, आप उसके लिए रिसर्च करिए क्या वो अच्छे से खा लेता है पेट भर के। उसके खाना खाने के बाद वो जनरली थोड़ा सा खेलता है और जैसे ही डेढ़ दो बजना स्टार्ट हो जाते हैं उसको जो नींद है वो आना स्टार्ट हो जाती है और अराउंड टू टू थर्टी वो डेली सो जाता है और डेढ़ दो घंटे ही आजकल सो रहा है। अगर मैंने उसको दो बजे सुलाया है तो वो साढ़े तीन चार बजे उठ ही जाता है। तो ऐसा करते करते उसका जो आफ्टरनून routine है वो ख़त्म हो जाता है। शाम के चार साढ़े चार बज जाते हैं और शौर्य जो है वो सो के उठ जाता है। उठने के बाद मैं उसको पिलाती हूँ पानी। आप अपने बच्चे को पूरे दिन में पानी थोड़ा थोड़ा पिलाते रहिए, क्योंकि गर्मी का मौसम चल रहा है और बच्चा जो है उसको जैसे हमें प्यास लगती रहती है बच्चे को भी लगती है, तो आप अपने बच्चे को थोड़ा थोड़ा समय समय पे पानी ज़रूर पिलाते रहिए ताकि जो उसकी बॉडी है हाइड्रेटेड रहे। इवनिंग स्नैक्स में मैंने उसके लिए मखाने सेक के रखे हैं, मुरमुरे जो उसको पसंद है वो सेक के रखे हैं। क्या करती हूँ, उसको थोड़े से मखाने दे देती हूँ कटोरी में, वो अपने आप मखानों को खा लेता है, उसको वो बहुत अच्छे लगते हैं। और उसके बाद उसके पंद्रह बीस मिनट बाद मैं उसको थोड़ा सा दूध पिला देती हूँ और वो अपना खेलता करता रहता है। तो ऐसा करते करते शाम के सात बज जाते हैं। शाम को मैं जनरली उसको एक फ्रेश फ्रूट जूस तो ज़रूर पिलाती हूँ और आप भी अपने बच्चे को दिन में एक बार फ्रूट जूस तो ज़रूर पिलाइए। और जो जूस है उसके लिए जो मैं फ्रूट्स यूज़ करती हूँ वो है सीजनल फ्रूट्स, या मैं उसको पपाया का जूस बना के पिलाती हूँ, कभी कभी मैं उसको वाटरमेलन का जूस भी बना के पिलाती हूँ, मस्क मेलन का जूस भी बना के पिलाती हूँ। ये उसके डाइट में आता ही आता है वन कप ऑफ जूस जो मैं उसके लिए फ्रेशली प्रिपेयर करती हूँ। जब वो सात बजे के अराउंड जूस पी लेता है तो वो उसका पेट जो है वो फुल हो जाता है और वो अपना खेलता करता रह, रहता है। और इसके दौरान मैं उसका जो रात का डिनर है वो प्रिपेयर करना स्टार्ट कर देती हूँ। अब आते हैं शौर्य के रात के routine में। शौर्य जो है वो रात में जनरली नौ बजे के करीब खाना खा लेता है। मैं उसको रात के routine में बेसिकली वही खिलाती हूँ जो हम अपने लिए रात में सब्जी बनाते हैं। जैसा कि अगर हमने आलू टमाटर की सब्जी बनाई है तो जो आलू हैं वो ऑलरेडी बॉइल्ड रहते हैं, तो मैं उसके लिए आलू टमाटर की अलग सब्जी बना देती हूँ कम मिर्ची से। अगर हमने रात में राजमा बनाए हैं तो मैं रा, बॉइल्ड राजमा निकाल लेती हूँ, तो मैं उसके लिए अलग से फ्राई कर देती हूँ। कहने का मतलब मुझे कुछ अलग नहीं प्रिपेयर करना पड़ता है, जो भी बॉइल्ड रहता है मैं उसी को यूज़ करके उसके लिए रात की करी उसके लिए बना देती हूँ। रात में भी मैं जनरली उसको रोटी और करी ही खिलाती हूँ, क्योंकि वही वो चीज़ है वो जो अच्छे से खा लेता है। फिर वो अपने पापा के साथ at least half an hour तो रोज़ रात में खेलता ही खेलता है। खेलते खेलते फिर वो थक जाता है, उसकी आंखों में हल्की हल्की नींद दिखनी हम लोग को स्टार्ट हो जाती है और रात के अराउंड साढ़े दस बजे तक तो वो रोज़ सो ही जाता है। मतलब अगर उसके रात में उसके दस बजे नानू का फ़ोन भी आता है ना, वो कहते हैं शौर्य आप बात नहीं करोगे, वो उनको फटाक से जवाब देता है नो नो नो। उसको नींद आती है, उसको किसी से बात नहीं करना होता है, वो सीधे अपने पापा के पास जाता है, उनके साथ खेलता है और फिर वो धीरे धीरे करके सो जाता है। और जैसा कि शौर्य अब अठारह महीने का हो गया है तो रात में भी वो एक दो बार उठता है, कभी-कभी उठता है, अगर कभी-कभी नहीं भी उठता है दूध पीने के लिए। ऐसा ही करते करते उसका जो सफ़र है दिन का वो ख़त्म हो जाता है। सो गाइज, ये रहा मेरे शौर्य का routine सुबह से लेके रात तक का। आप भी मेरे साथ ज़रूर शेयर करना अपने बच्चे का dailyroutine कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, इसको लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके भी मुझे बताना और मेरे साथ आगे तक जुड़े रहने के लिए मेरा चैनल भी सब्सक्राइब ज़रूर करना। Dil se Mommy.